इस समय आइए हम उपदेश शीर्षक नंबर एक के साथ परमेश्वर के वचन का अध्ययन करें। नंबर एक का अर्थ क्या है? क्या इसका अर्थ सर्वोत्तम नहीं है? हमारे परमेश्वर नंबर एक है और हम नंबर एक की संतान हैं। परमेश्वर के दृष्टिकोण में हम स्वर्ग के राज्य में नंबर एक है। परमेश्वर हमारी चिंता करते हैं और हमसे प्रेम करते हैं। जब हमारे पास ऐसी आत्मिक आशा हो और हम ऐसे एहसास के साथ जिए तो हम सदा खुश रहेंगे। परंतु क्या होगा यदि हमारे पास ऐसा कोई एहसास न हो? हम थक जाएंगे। चाहे वह कितना भी अच्छा क्यों ना हो, हम उसके मूल्य की सराहना नहीं करेंगे। तब हमारा जीवन दयनीय होगा। तब परमेश्वर क्यों नंबर एक है? परमेश्वर ने समस्त ब्रह्मांड की सृष्टि की, वह ब्रह्मांड पर शासन करते हैं। परमेश्वर वह है जिन्होंने ब्रह्मांड में अनंत जीवन की सृष्टि की। इसीलिए नंबर एक का शीर्षक परमेश्वर को समर्पित किया जा सकता है। परमेश्वर प्रभुओं का प्रभु है, इसी कारण से परमेश्वर का वचन सर्वोत्तम वचन है, है ना? परंतु लोग इस बात को समझने में कि कौन सर्वोत्तम है विफल हो जाते हैं। वे कहते हैं गेटे ने यह कहा, वोल्टर ने वह कहा, सुकरात ने यह कहा। लोग मनुष्य के वचनों का आदर करते हैं, परंतु वास्तव में किसका वचन सर्वोत्तम है? परमेश्वर का वचन है ना? सिय्योन की सारी संतानों को इसका एहसास करना चाहिए ताकि हम परमेश्वर के वचन से बुद्धि और ज्ञान अर्जन कर सके। परमेश्वर का वचन सर्वोत्तम है। परमेश्वर किससे सबसे ज्यादा प्रेम करते हैं?
माता पिता दुनिया में सबसे ज्यादा किससे प्रेम करते हैं?
무엇이겠습니까?
उनकी संतानों से। तब स्वर्गीय माता पिता किससे सबसे अधिक प्रेम करते हैं?
그렇다면 하늘 부모님께서 제일 사랑하시는 것은 무엇이겠습니까? 예, 우리 하나님 자녀들 아니겠습니까?
हम उनकी संतानों से, है ना?
예, 하나님께서 너무너무 사랑하고 바로
परमेश्वर हमसे सबसे अधिक प्रेम करते हैं और हमें नंबर एक ठानते हैं।
예, 그렇다면 뭐 세상에 바랄 게 있겠습니까?
क्या इसके अलावा कुछ बेहतर है? हम परमेश्वर का प्रेम प्राप्त करते हैं।
하나님의 사랑을 받지요. 또 하나님께서 사랑하는 자들을 위해서 준비해 놓으신 모든 것들 눈으로 보지 귀로 듣지 못하고 사람의 마음으로도 생각지 못한 하나님이 했는데 그런 좋은 세계를 우리 위해서 하나님께서 예비해 놓지 않았습니까?
यह भी लिखा है, जो बातें आंख ने नहीं देखी और कान ने नहीं सुनी और जो बातें मनुष्य के चित्त में नहीं चढ़ी, वे ही है जो परमेश्वर ने अपने प्रेम रखने वालों के लिए तैयार की है। परमेश्वर ने हमारे लिए वैसी अत्युत्तम और रमणीय दुनिया तैयार की है, है ना?
예비된 그 세계로 사람으로
हम सबको उस दुनिया अर्थात स्वर्ग के राज्य में अवश्य जाना चाहिए जिसे परमेश्वर ने तैयार किया है।
영원한 천국에 가게 될 수 있는 여러분과 제가 꼭 되셔야 되겠습니다. 우리 스스로는 그냥 저 안에서의 하나님의 자녀라는 이 생각지 마시고 온 우주를 생각했을 때에는 천사들조차도 온 우주의 영혼들조차도 어떻습니까?
आइए हम स्वयं को क्षुद्र ग्रह पृथ्वी पर सीमित न करें। समस्त ब्रह्मांड की कल्पना कीजिए। हम केवल इस ग्रह पर ही नहीं बल्कि समस्त ब्रह्मांड में परमेश्वर की संतान है। ब्रह्मांड में स्वर्गदूत और सभी आत्मिक प्राणी भी हमारी ईर्ष्या करते हैं।
부러워하는 직책입니다.
पिता और माता का धन्यवाद।
제가 한번 아버지 하나님 그 은혜 영국 황실에 한번 갔다 온 적이 있지 않습니까?
मैं बकिंघम पैलेस गया हूं। मेरे आगे एक कार रुकी और उसमें से एक राजकुमार बाहर आया।
그
जब वह बाहर निकला तब लोग चिल्लाकर ओह राजकुमार विलियम कहने लगे।
딱 나와서 이제 장면을 보니까 사람들이 윌리엄 황태자다 하고 그냥 어쩔 줄 모릅니다.
वह समान मनुष्य है, उसकी आंखें,
뭐 우리와 똑같아요. 눈도 똑같고 뭐 귀도 똑같고 코도 똑같고 말이죠.
कान और एक नाक है। उसमें विशेष रूप से कोई भिन्नता नहीं थी।
다른 것이 없었어요.
एक चीज जिसने उसे प्रतिष्ठित किया वह था उसका पद।
그러나 단지 엘리자베스 여왕 손자라는 이 어떤 위치 하나 때문에
वह महारानी एलिजाबेथ द्वितीय का पोता था।
부러워하고
वह कई ब्रिटिश लोगों द्वारा ईर्ष्या, सम्मानित और आदर किया गया।
많은 영국인들이 굉장히 참 경외감을 갖고 말이죠. 이런 것을
जब मैंने वह देखा तो मैंने सोचा स्वर्ग में हमारा क्या होगा।
하늘나라에 가면 도대체 어떻게 되는 거예요?
इस क्षुद्र ग्रह पृथ्वी पर भी, जो ब्रह्मांड में एक धूल के कण के समान है, बहुत से लोगों के द्वारा इस बात को लेकर, क्योंकि वह एक रानी का पोता है, उस व्यक्ति की ईर्ष्या की जाती है।
조그마한 우리 먼지라고 볼 수 있는 땅에서도 저 직책 하나만 사람들이 과연 그렇다면
तब जब हम स्वर्गीय राज्य में पहुंचे और ब्रह्मांड पर शासन करें तो स्वर्गदूत हमें किस तरह देखेंगे?
세계에 우리에 대해서 어떻게 바라볼까?
हमें स्वर्गीय पद और शीर्षक
참 이 직분이야말로 직책이야말로 절대 우리가 잃어버려서는 안 될 것이지요.
गंवाना नहीं चाहिए। हमें निश्चय ही इसे थामे रहना चाहिए।
잃어버려서는 안 될 직분으로 여겨집니다. 이 사람들은 지금 영적인 어떤 세계 것이 눈에 들어오지 않다가 보니까 이 땅에서의 어떤 신분들, 이 땅에서 높은 직책들, 이 땅에서 조금 사람보다도 조금 누리는 생활과 삶 이런 것을 굉장히 기대를 합니다만 실상은 우리 모두가 하나님의 하나님의 자녀들로서 계속으로 노릇하도록 그 자리를 예비해 놓고 있지 않습니까?
लोग आत्मिक दुनिया को नहीं देख सकते, इसीलिए वे इस पृथ्वी पर ऊँचे पद और बेहतर शीर्षक पाना चाहते हैं। वे इस दुनिया में दूसरों से अधिक बेहतर जीवन जीना चाहते हैं। हालाँकि हमें इस वास्तविकता का स्मरण करना चाहिए। हम सब परमेश्वर की संतान हैं और परमेश्वर ने हमारे लिए महान पद तैयार किए हैं, है ना?
유엔에도 제가 많이 갔습니다만 유엔에 가면 행복하게 하는 17개의 목표가 있습니다.
मैं बहुत बार संयुक्त राष्ट्र में गया हूँ। संयुक्त राष्ट्र ने लोगों को खुश रखने के लिए सत्रह लक्ष्य निर्धारित किए हैं।
그 목표를 지향하기 위해서 많은 사람들이 각 분야에서 노력을 합니다.
उन लक्ष्यों के लिए लोग अपने क्षेत्रों में प्रयास करते हैं।
그 노력하고 나서 노력한 것에 대해서 뭐 하는 것을
जब उनके प्रयासों को मान्यता दी जाती है, तब उन्हें पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं।
그 17개 보니까
लेकिन फिर उन सत्रह लक्ष्यों ने मुझे यह सोचने दिया, स्वर्ग में हमारे प्रयासों को कितनी बहुतायत से मान्यता दी जाएगी।
한 나라에 있어서 얼마나 더
परमेश्वर ने कहा, मेरे अलावा और कोई ईश्वर नहीं है, मेरे अलावा कोई और उद्धारकर्ता नहीं है।
나 외에는 다른 신 나 외에는 구원자가 없느니라 말씀하신 그 하나님의 위대성을 잊어버리지 않고 하나님의 그 하신 그 뜻을 은혜롭게 따라갈 수 있는 한 해가 되었으면 좋겠습니다.
आइए हम परमेश्वर की महानता को न भूलें, परंतु इस वर्ष परमेश्वर की इच्छा का शालीनतापूर्वक पालन करें।
하나님에 대한 많은 어떤 가 있습니다만 지극히 높으신 자라 그렇게 표현이 되어 있는 다니엘서
परमेश्वर के लिए बहुत से विशेषक है। दानियल की पुस्तक में परमेश्वर को परम प्रधान के रूप में वर्णित किया गया है। यह लिखा है,
지극히 높으신 자의 성민들이 나라를 얻을 것이다 그 말씀도 있고 또 12장 18절에도 보면 하나님의 이 말씀은 우주에서 최고의 말씀이기 때문에 절대 어떻게 하라고요?
परम प्रधान के लोगों को राज्य दिया जाएगा। परमेश्वर का वचन ब्रह्मांड में सर्वोत्तम वचन है, इसलिए यह प्रकाशित वाक्य अध्याय बाईस वचन अठारह में क्या कहता है? यह कहता है कि किसी को भी न तो परमेश्वर के वचन में कुछ जोड़ना चाहिए और न ही उनमें से कुछ निकालना चाहिए।
더하지 말고 빼지 말고 이런 말씀도 있지 않습니까? 절대 이건 더하거나 빼서는 안 됩니다. 사람의 생각에 이걸 조금 더 붙이면 더 나을 것 같고 이걸 더 섞으면 더 좋은 어떤 그 모습이 나올 것 같습니다만 절대 그렇지 않습니다.
एक व्यक्ति सोच सकता है यदि वह इसमें कुछ बढ़ाए या इसमें दूसरी चीजें मिलाए तो यह बेहतर होगा, पर बात वैसी नहीं है। परमेश्वर ने मानव जाति के लिए सर्वोत्तम मार्ग तैयार किया है।
하나님께서 우리 인류 인생에게 최적의 어떤 만들어 놓으셨기 때문에 뭐든지 거기에 덧붙여지게 되면 오히려 그 최적화된 그 시스템을 훼방하고 방해하는 어떤 역할밖에 되지 않습니다.
यदि कोई मनुष्य परमेश्वर के मार्ग पर कुछ बढ़ाए, वह उत्तम प्रणाली में बाधा डालेगा और उसे अस्त व्यस्त कर देगा, है ना?
그래서 더하지도 말라.
इसीलिए परमेश्वर ने कहा, इसमें कुछ न बनाना और इसमें से कुछ न निकालना।
내가 너희에게 이 모든 것만 온전히 가르치고 지키게 하라 이렇게 말씀하고 않습니다.
उन्हें सब बातें जो मैंने तुम्हें आज्ञा दी है मानना सिखाओ ताकि वे उसे मान सके।
예.
विश्व में समुद्र तट की रेत के समान असंख्य चर्च है।
해변가의 모래알 같은 많은 교회들이 그 교회들 가운데 여러분들과 저는 이 최적화된 이 환경 가운데서 최적화된 하나님의 말씀을 배우고 있습니다.
उन चर्चों में से हम परमेश्वर के उपयुक्त वचन को उपयुक्त परिस्थितियों में सीख रहे हैं। हमारे परमेश्वर की शिक्षाओं को सीखने का कारण उन्हें अमल में ले आना है, है ना?
하나님의 그 가르침을 우리가 배운다는 것은 배우는 것 아니겠습니까?
यदि हम परमेश्वर का वचन केवल सुने पर अमल में न ले आए तो यह निरर्थक होगा।
듣기만 하고 실행을 한다면 아무런 의미가 없습니다.
परमेश्वर ने हमें अंतर्राष्ट्रीय समुदाय में उनकी महिमा और प्रदर्शित करने देने हेतु हमारे लिए मार्ग खोल दिया है।
국제사회에 하나님의 영광을 하나님께서
राजाएँ और देश आश्चर्य करते हैं,
전 세계 왕들도 하나님의 교회 대체 어떤 교회냐 굉장히 궁금해들 합니다.
चर्च ऑफ गॉड किस प्रकार का चर्च है?
क्या वैसा एक संगठन है जो निरंतर भला करता है और पुरस्कार प्राप्त करता रहता है?
이렇게 상 받을 만큼 선행을 계속하는 이런 단체가 따로 있어요. 있고 말이죠.
निश्चय ही है।
이 땅에서의 상뿐만 아니라 영원한 하나님 나라에서의 하나님께서 우리 가운데 상이 있다라고 말씀해 주셨습니다.
हम केवल पृथ्वी पर ही नहीं, बल्कि परमेश्वर के राज्य में भी पुरस्कार प्राप्त करेंगे। परमेश्वर ने स्पष्टता से कहा, हर एक के काम के अनुसार बदला देने के लिए प्रतिफल मेरे पास है।
예, 그 상을 향해서 열심히 달려가는 우리가 꼭 되었으면 좋겠습니다.
इस वर्ष आइए हम उस प्रतिफल की ओर दौड़े।
마태복음 7장 21절의 말씀 보시겠습니다.
आइए हम मत्ती अध्याय सात वचन इक्कीस देखें। जो मुझसे हे प्रभु हे प्रभु कहता है, उनमें से हर एक स्वर्ग के राज्य में प्रवेश न करेगा,
나더러 주여 주여 하는 자마다 천국에 다 들어갈 것이 아니요 다만 하늘에 계신 내 아버지의 뜻대로 행하는 자라야 들어가리라 했습니다.
परंतु वही जो मेरे स्वर्गीय पिता की इच्छा पर चलता है।
자, 천국 들어가는 이 길도 하나님께서 정해놓으신 그 뜻을 실천하고 따르는 자들이 영원한 천국에 들어갈 수 있습니다.
केवल वे ही जो परमेश्वर की इच्छा का पालन करते हैं, स्वर्ग के राज्य में प्रवेश कर सकते हैं।
사단은 온 세상에 천국 가지 못하게끔 수백 가지 어떤 방해 요소들을 만들어 놨습니다.
शैतान ने लोगों को स्वर्ग में प्रवेश करने से रोकने के लिए दुनिया भर में अनेक प्रकार की बाधाएँ और रुकावट बनाई है।
그러나 천국 가는 그 길은 하나님만이 아십니다.
केवल परमेश्वर ही स्वर्ग के राज्य का मार्ग जानते हैं।
하나님의 그 방법과 하나님 방향으로만 가지 않는다면 결단코 천국에 이를 수 없기 때문에
परमेश्वर के मार्ग पर चले बिना कोई भी स्वर्ग नहीं पहुँच सकता। इसीलिए यह लिखा है, जो मुझसे हे प्रभु हे प्रभु कहता है, उनमें से हर एक स्वर्ग के राज्य में प्रवेश नहीं करेगा, परंतु वही जो मेरे स्वर्गीय पिता की इच्छा पर चलता है।
들어가는 천국이 아니라 하늘에 계신 행하는 자들이 아니라 영원한 천국에 들어갈 수 있다.
आज हम विश्राम दिन मना रहे हैं।
오늘 우리가 지키고 있는 날이십니다.
कुछ लोग सोचते हैं शनिवार और रविवार के बीच केवल एक ही दिन का अंतर है,
이걸 그냥 뭐 일요일과 차이다 이렇게 생각하는 사람도 있습니다. 그런 것이 아닙니다. 너무나 하나이신 하나님께서 최고이신 우리 하나님께서 인류 인생들에게 천국에 갈 수 있는 최고의 길을 이 말씀을 통해서 성경 속에 전부 심어 놓으셨습니다.
परंतु यह केवल एक ही दिन का अंतर नहीं है। परमेश्वर जो नंबर एक है ने हमें स्वर्ग में प्रवेश करने का सर्वोत्तम मार्ग दिखाया है और उस मार्ग को बाइबल के जरिए सिखाया है।
최고의 하나님께서 최고의 어떤 노력을 기울였습니다.
परमेश्वर जो सर्वोत्तम है ने सर्वोत्तम प्रयास किए हैं
오직 하늘 자녀들이 사단에게 이 진리의 말씀을 빼앗기지 아니하고 올바르게 아버지 하나님의 뜻을 만들어서 들어올 수 있도록 만들어 놓으신 말씀이 성경이기 때문에 성경이 그래서 기가 막힌 거예요.
ताकि परमेश्वर की संतानों से शैतान द्वारा सत्य छीना न जाए। पिता परमेश्वर और माता परमेश्वर ने बाइबल रची ताकि उनकी संतान उनकी इच्छा पर चलकर स्वर्ग में प्रवेश कर सके। इसीलिए बाइबल विस्मयकारी है। लोग देखते हुए भी नहीं देखते, वे सुनते हुए भी नहीं सुनते और नहीं समझते।
봐도 보지 못하고 들어도 듣지 못하고 깨닫지 못하고 헤아릴 수 없도록 해놓으셨는데 우리 시온의 자녀들까지 하나님께서 알 수 있도록 하기 위해서 친히 말씀에 이 땅에 오셨습니다.
परंतु सिय्योन की संतानों को इसे जानने देने के लिए परमेश्वर आप इस पृथ्वी पर आए। हम देखते हुए भी समझ नहीं सके, इसलिए परमेश्वर इस पृथ्वी पर शरीर में आए और उन्होंने हमें स्वयं सत्य सिखाया।
저희들이 이 땅에 우리가 보아도 모르니까 하셨습니다. 친히
इसका अर्थ यह है, उसका अर्थ वह है।
이건 이런 뜻이고 저건 저런 뜻이고 뜻을 알고 말씀을 성경이 기가 막히고 놀라워서 놀라워서 세상에나 세상에나 며칠 반복
जब हम बाइबल के वचन का अर्थ समझते हैं, हम बहुत आश्चर्यचकित हो जाते हैं। वाह, यह विस्मयकारी है। बहुत दिनों से वचन का अध्ययन करते हुए भी हम आश्चर्यचकित होते रहते हैं।
계속 무릎만 치고 놀라워서 말이죠.
그래서 마태복음 7장에도 주여 주여 하는 자는 하는 천국이 아니고 아버지의 뜻을 말하지 않는 오직 줄 아는 자라야 영원히 수 있다라고 이렇게 말씀해 주셨습니다.
मत्ती सात कहता है, जो मुझसे हे प्रभु हे प्रभु कहता है, उनमें से हर एक स्वर्ग के राज्य में प्रवेश नहीं करेगा, परंतु वही जो मेरे स्वर्गीय पिता की इच्छा पर चलता है।
예, 성경학자들이 연구하면 하지만 사람으로서 하나님의 말에도
आप सोच सकते होंगे कि बाइबल के विद्वान बाइबल का अध्ययन करके इसे समझ सकेंगे, परंतु यह लिखा है स्वर्ग में, पृथ्वी पर या पृथ्वी के नीचे कोई भी इसे समझ नहीं पाएगा।
성경을 뭐 100번, 1000번 하고
भले ही वे सैकड़ों सालों तक हजार बार बाइबल का अध्ययन और विश्लेषण करें, वे बाइबल का वचन कभी भी समझ नहीं सकेंगे।
해석하고 연구를 뭐 수백 년간 알 수 없는 말씀이 성경 말씀입니다. 이 말씀은 3차원적인 인간의 어떤 지혜로 지식으로 이해가 될 아니라고 했습니다.
वचन कुछ ऐसा नहीं है जिसे तीसरे आयाम की दुनिया में जीने वाले लोगों के ज्ञान और बुद्धि से समझा जा सकता है।
근데 여기서 저기서
सत्य के वचन थोड़े यहाँ और थोड़े वहाँ रखे गए हैं।
여기서 보면 이런 말씀, 저기서 보면 이런 말씀.
यहाँ इसका अर्थ ऐसा लगता है, परंतु वहाँ इसका अर्थ कुछ और होता है।
굉장히 지금 오해가 되기 이런 어떤 그 내용들이 참 많습니다.
बहुत सी चीजें अस्पष्ट है, इसीलिए विश्व में झूठे संप्रदाय है।
그래서 이 세상에 그 거짓 종파들이 많은 거예요.
यह उचित लगता है, वह भी सही लगता है। लोग सही और गलत को लेकर उलझन में हैं।
이것 같고 같기도 하고 또 다른 것 같기도 하고. 그래서 친히 누가 오시겠 하나님께서
इसीलिए किसको अवश्य आना चाहिए? परमेश्वर स्वयं इस पृथ्वी पर आएँगे और अपनी संतानों को सिय्योन में सिखाएँगे।
시온에서 우리 가르치실 것이라. 우리가 그 길을 하리니 율법이 시온에서 나올 것이요
हम उसके पतों पर चलेंगे। यहोवा की व्यवस्था सिय्योन से और उसका वचन यरूशलेम से निकलेगा।
나올 것이라. 예.
सभी लोगों, परमेश्वर जो सर्वोत्तम है ने सिय्योन की संतानों को सर्वोत्तम शिक्षा दी है।
최고의 우리 시온의 자녀들에게 최고의 가르침을 네.
उन सर्वोत्तम शिक्षा के जरिए भविष्य में हमारे साथ क्या होगा?
이 최고의 가르침을 통해서 우리는 하늘나라에 가서 무엇이 된다고요? 왕 제사장이 세세토록 하게 것이라고 했습니다.
हम स्वर्ग में राजकीय याजक होंगे और युगानुयुग राज्य करेंगे।
그 아무에게나 왕 시키는 거
राज्य करने के लिए हर किसी को विशेष अधिकृत नहीं हो सकता।
그래서 마태복음 7장에도 하나님께서는 이 세상에 최고가 되고 하늘나라에서도 하나님의 사랑을 가장 많이 받을 수 있는
जैसे हमने मत्ती अध्याय सात में पुष्टि की, परमेश्वर बाइबल में हमारे लिए इस दुनिया में सर्वोत्तम बनने का उपाय और स्वर्ग में परमेश्वर से अधिक प्रेम पाने का उपाय भी रखते हैं।
고스란히 녹여 놓으셨기 때문에 내 생각에 이런 철학자의 신학이
मेरी राय में यह विद्वान के विचार बहुत से लोगों को आकर्षित करेंगे।
굉장히 사람들에게 어필이 될 것 같아.
मुझे लगता है यह प्रसिद्ध भाषण बहुत से लोगों को आकर्षित करेगा।
이런 사람들의 어떤 유명한 연설이 여러분 그런 어떤 생각보다도 온 우주의 최고가 무엇인가를 항상 생각해 주십시오.
वैसा सोचने से पहले आइए हम स्मरण रखें कि समस्त ब्रह्मांड में सर्वोत्तम कौन है। क्या सुकरात ब्रह्मांड में सर्वोत्तम है?
온 우주의 최고가 소크라테스였습니까?
क्या गेटे या शेक्सपियर सर्वोत्तम है?
괴테였습니까? 아니면 뭐 셰익스피어였습니까?
कोई भी मनुष्य ब्रह्मांड में
어떤 사람이라도 우주의 최고는 아닙니다.
सर्वोत्तम नहीं हो सकता।
이 지구에서 이름을 알린 어떤 명사일 뿐이지 하늘나라에서 우주에서 최고는 아닙니다.
वे पृथ्वी पर प्रसिद्ध है, पर वे ब्रह्मांड अर्थात स्वर्ग के राज्य में कभी भी सर्वोत्तम नहीं बन सकते।
그러나 우리 하나님은 온 우주의 최고가 되는 그 길을 자녀 양육하시고 또 인도하시고 가르치고 계시기 때문에
हालाँकि हमारे परमेश्वर हमें ब्रह्मांड में सर्वोत्तम बनने का तरीका सिखाते हैं। परमेश्वर अपने मार्ग से हमें प्रशिक्षित कर और बढ़ा रहे हैं, इसलिए जहाँ भी वह जाते हैं हमें उनका अनुसरण करना चाहिए।
그 길을
यह ही
오직 그 방법 외에는 온 우주 세계 천사들이 환호하고 천사들이 박수하고 천사들이 놀라워 주님이 최고입니다.
एकमात्र मार्ग है। ब्रह्मांड में सारे स्वर्गदूत जय जयकार करेंगे और आनंद से परमेश्वर की सराहना करते हुए यह कहकर चिल्लाएँगे,
이렇게 외칠 수 있는 예언은 오직 하나님 이 가르침 외에는 없습니다.
यह सर्वोत्तम है, यह सर्वोत्तम है।
예. 그래서 우리에게 말씀을 주시고 말씀 안에서 살게 해주신 하나님 하나님께 다시 한번 감사드립니다.
इसीलिए हमें उनका वचन देने के लिए और उनकी दुनिया में जीने की अनुमति देने के लिए हम एलोहिम, पिता परमेश्वर और माता परमेश्वर को एक और बार धन्यवाद देते हैं।
마태복음 15장 13절의 말씀
आइए हम मत्ती अध्याय पंद्रह वचन तेरह पर जाएँ। उसने उत्तर दिया, हर पौधा जो मेरे स्वर्गीय पिता ने नहीं लगाया उखाड़ा जाएगा, उनको जाने दो।
예수께서 대답하여 가라사대 심은 나무마다 내 천부께서 심으시지 않은 것은 꺾일 것이니 그냥 저희는 소경이요 소경을 인도하는 자로다.
वे अंधे मार्गदर्शक हैं और अंधा यदि अंधे को मार्ग दिखाए
만일 소경이 소경을 인도하면 둘이 다 구덩이에 빠지리라 하였습니다.
तो दोनों ही गड्ढे में गिर पड़ेंगे।
여기 13절에 보면 심은 것마다 내 천부께서 천부라는 것은 하늘 아버지라는 뜻이죠.
आयत तेरह के अनुसार उन सारे पौधों का क्या होगा जिन्हें स्वर्गीय पिता ने
하늘 아버지께서 심지 않은 것은 다 빼간다고요.
नहीं लगाए हैं? भले ही वे लगाए हुए लगे,
예. 지금은 그냥 심겨져 있는 것 같지만 다 뽑아버릴 것이다 하고 있습니다.
वे सब जड़ों से उखाड़े जाएँगे।
오직 하나님의 뜻하신 뜻만이 영원 남을 것이다.
क्या इसका अर्थ यह नहीं कि केवल परमेश्वर की इच्छा सदा के लिए सिद्ध बनी रहेगी?
영원토록 존재할 것이라는 그런 의미 아니겠습니까? 예. 하나님께서 심지 않은 것은 전부 멸망이 있고 끝이 있죠.
परमेश्वर हमें जानने दिया कि जिसे परमेश्वर ने नहीं लगाया वे सब अंत में नष्ट हो जाएँगे, परंतु परमेश्वर द्वारा लगाए हुए पौधे सदा के लिए बने रहेंगे।
하나님께서 심으신 것은 영원할 이렇게 또 알려주셨습니다.
आइए हम प्रकाशित वाक्य अध्याय 22 पर जाएँ।
요한계시록 22장
प्रकाशित वाक्य अध्याय 22 वचन 18।
22장 18절의 말씀 보시면
मैं हर एक को जो इस पुस्तक की भविष्यवाणी की बातें सुनता है गवाही देता हूँ।
내가 이 책의 예언의 말씀을 듣는 자에게 증거하노니 만일 누구든지 이것들을 내에 더하면 하나님이 이 책에 기록된 재앙들을 그에게 더하실 것이라.
यदि कोई मनुष्य इन बातों में कुछ बढ़ाए तो परमेश्वर उन विपत्तियों को जो इस पुस्तक में लिखी है उस पर बढ़ाएगा। यदि कोई इस भविष्यवाणी की पुस्तक की बातों में से कुछ निकाल डाले तो परमेश्वर उस जीवन के वृक्ष और पवित्र नगर में से जिसका वर्णन इस पुस्तक में है उसका भाग निकाल देगा।
만일 누구든지 이 책의 예언의 말씀에서 제하여 버리면 빼버리면 하나님이 이 기록된 생명나무와 및 거룩한 성에 참여함을 제하여 버리시리라 하였습니다.
यह इसीलिए क्योंकि बाइबल की छियासठ पुस्तकों ने सर्वोत्तम परमेश्वर के सर्वोत्तम मार्ग का रिकॉर्ड किया।
왜냐하면 66권 성경은 최고이신 하나님의 최고의 어떤 방법이 기록되어 있습니다.
बाइबल में वह निहित है जो राजकीय याजक को अवश्य सीखना चाहिए, इसलिए हर कोई इसे छू नहीं सकता।
하늘나라 왕나라 제사장들이 배워야 될 그러한 내용으로서 기록되어 있기 때문에 아무나 범접할 수가 없습니다. 범접할 수 없도록 하나님께서 기가 막힌 방법을 통해서 보아도 보지 못하게끔 만들어 놓으셨습니다.
परमेश्वर ने एक अद्भुत कौशल का उपयोग किया ताकि हर कोई इसे छू न सके। देखते हुए भी लोग नहीं देख पाते। सचमुच बाइबल रहस्य की एक पुस्तक है।
성경이 신비의 책입니다.
लोग इस दुनिया में पुस्तकें समझ सकते हैं, वे लेखकों की गुप्त इच्छा को भी समझ लेते हैं, परंतु जब बाइबल की बात आती है, भले ही वे इसे एक हजार बार और दसियों हजारों बार पढ़े, वे इसे समझने में अक्षम हैं।
세상 어떤 책이든 또 정리하는 겁니다. 작자가 어떤 의도로 이렇게 이야기를 썼구나 하는 그 숨은 뜻까지 전부 밝혀낼 수 있습니다. 성경은 천만 번 읽어도 읽어도 이해를 못합니다. 보아도
चाहे फिर भी वे देखें, परमेश्वर उन्हें देखने नहीं देते। बाइबल में सर्वोत्तम रक्षा प्रणाली सेट की गई है।
최고의 방어시스템이 깔려 있습니다.
누구만 알 수 있다.
तब उसे केवल कौन समझ सकता है? परमेश्वर ने कहा, तुम्हें यह दिया गया है, परंतु उन्हें नहीं।
너희에게는 되었으나 저희에게는 했다. 하나님께서 우리 하늘 가족에게는
परमेश्वर ने केवल हमारे स्वर्गीय परिवार को देखने और समझने दिया है।
볼 수 있도록 하셨습니다.
तब परमेश्वर हमें स्वर्ग में युगानुयुग राज्य करने देंगे।
그래서 영원한 천국에서 세세토록 왕노릇 하게끔 이와 같이 하신다라고 하지 않겠습니까?
आइए हम प्रेरितों अध्याय पाँच पर जाए। परमेश्वर ने इस पर जोर दिया कि चूँकि परमेश्वर के वचन अति महत्वपूर्ण है तो हमें कभी भी उनमें कुछ बढ़ाना और उनमें से कुछ घटाना नहीं चाहिए।
사도행전 5장으로 넘어가겠습니다. 자, 그런 어떤 말씀이기 때문에 절대 더하거나 빼서는 안 된다라고 강력하게 말씀을 드렸지만 사도행전 5장 38절의 말씀 보시겠습니다.
आइए हम प्रेरितों के काम अध्याय पाँच वचन अड़तीस देखें।
이에 내가 너희에게 말하노니 이 사람들을 상관하고 버려두고 이 사상과 이 소행이 사람에게서 났으면 어찌 된다고요?
इसलिए अब मैं तुमसे कहता हूँ, इन मनुष्य से दूरी रहो और इनसे कुछ काम न रखो, क्योंकि यदि यह धर्म या काम मनुष्य की ओर से हो तब तो मिट जाएगा। भले ही तुम उन्हें अकेले छोड़ दो, समय बीतने पर वे मिट जाएँगे।
가만히 내버려둬도 이것은 시대가 지나고 역사가 바뀌면 무너지게 되는 것입니다.
आयत उनतालीस।
그러나 39절입니다.
परंतु यदि परमेश्वर की ओर से है तो तुम उन्हें कदापि मिटा न सकोगे।
만일 하나님께서 났으면 너희가 저희를 파괴하겠다고요? 절대 무너질 수 없다고 했습니다.
क्या परमेश्वर की दुनिया का मनुष्य की सामर्थ्य या भौतिक उपकरण से पतन हो सकता है?
사람의 인력이나 기술이나 물리적인 어떤 장치를 가지고 결단코 하나님의 세계가 무너집니까?
परमेश्वर के वचन के विषय में क्या? क्या यह नष्ट या लुप्त हो सकता है?
말씀이 소멸됩니까? 사라집니까? 결단코 소멸될 수는 없다고 했습니다.
कदापि नहीं।
예.
परमेश्वर समस्त ब्रह्मांड का प्रचालन करते हैं।
우리 하나님께서 이 작은 지구 안에 이 모든 것을 모르시는 것이 없습니다.
परमेश्वर इस छोटे से ग्रह पृथ्वी पर होने वाली हर चीज को जानते हैं।
다 헤아리시고 태초부터 종말까지 다 내다보시고 이 모든 인류에게 우리 자녀들에게 허락해 놓으셨습니다.
परमेश्वर ने अपनी संतानों को अंत की बात आदि से जानने दी।
성부 시대, 성자 시대를 거쳐서 마지막 우리가 살고 있는 이 시대가 무슨 시대입니까?
पिता का युग और पुत्र का युग बीत चुके हैं। यह अंतिम युग जिसमें अब हम जी रहे हैं, कौन सा युग है?
성령 시대입니다.
पवित्र आत्मा के युग को छोड़ अन्य कोई युग नहीं है।
성령 시대 외에는 전혀 없습니다.
पिता के युग और पुत्र के युग से गुजरकर
인류가 하나님 앞에 회개할 수 있는 그 시간은 성부 시대를 거쳐 성자 시대를 거쳐 마지막에 성령 시대에 완결되는 이와 같은 입장에 와 있기 때문에 지금 교법사 가말리엘도 말하기를 이 사상과 이 소행이 사람에게서 온 것인지 하나님에게서 온 것인지 그것부터 빨리
मानव जाति का परमेश्वर के सम्मुख मन फिराने का समय इस पवित्र आत्मा के युग में पूरा होगा। इसीलिए गमलीएल एक व्यवस्थापक ने कहा, तुरंत विश्लेषण करो कि उनका धर्म या काम मनुष्य की ओर से है या परमेश्वर की ओर से। यदि यह मनुष्य की ओर से है, भले ही तुम उन्हें न सताओ, यह मिट जाएगा।
만약 사람에게서 온 것 같으면 자들을 하지 않아도 결국 무너진다. 그러나 하나님에게서 이건 절대 무너질 수 없다.
परंतु यदि यह परमेश्वर की ओर से है तो तुम उन्हें कदापि मिटा न सकोगे।
그건 어떤 칼이나 위협이나 협박이나 고통이나 하더라도 결단코 이것은 무너질 수 없다.
कोई सताव, धमकी, क्लेश या तलवार भी उन्हें कभी रोक नहीं सकेगी। यह इसीलिए क्योंकि यह शिक्षाएँ परमेश्वर से आई, जो सर्वोत्तम है।
최고이신 하나님에게서 가르치기 때문에 우리 모두가 지금 모이고 있는 교회가 온 우주의 최고이신 하나님께서 세우신 교회입니다.
सभी लोगों जिस चर्च में हम आते हैं वह परमेश्वर द्वारा जो समस्त ब्रह्मांड में सर्वोत्तम है स्थापित किया गया है। जो सत्य हम सीखते हैं वह ऐसी शिक्षा है जो हमारे आत्मिक दुनिया अर्थात चौथे या पांचवें आयाम की दुनिया में
우리가 배우고 있는 이 진리, 온 우주에서 최고이신 하나님께서 인류에게 장차 4차원, 5차원의 세계로 왔을 때, 영적 세계로 왔을 때 최고가 되게 하기 위해서 가르침입니다.
प्रवेश करते समय हमें सर्वोत्तम बनाएगी।
이 가르침에 우리가 죄의 규정을 우리 스스로가 만들어 버리면 우리가 하늘나라에서 제외될 수밖에 없는 그런 존재가 되어버립니다.
यदि हम परमेश्वर की शिक्षाओं को छोड़ अन्य अधिनियम बनाएँ तो हम स्वर्ग के राज्य से निष्कासित किए जाएँगे। इसीलिए बाइबल कहती है, मानना तो बलि चढ़ाने से उत्तम है।
그래서 성경은 순종이 제사보다 어떻다고요? 낫다고 하지 않았습니까? 그냥 하시는 말씀이 아니에요.
परमेश्वर केवल वैसा नहीं कह रहे हैं, परमेश्वर की सारी शिक्षाएँ स्वर्ग में हमें सर्वोत्तम प्राणियों के रूप में सृष्टि करती है।
하나님의 전부 가르침은 최고의 어떤 하늘의 생물로 우리들을 창조하시는 과정이기 때문에 이 길로만 가라고 했습니다.
इसलिए परमेश्वर हमें इस तरह से चलने के लिए कहते हैं,
다른
हमें अन्य तरीकों से झांकने की आवश्यकता नहीं है।
하나님이 온 우주의 최고의 하나님이시라는 것을 우리가 인정을 하고 믿는다면 그 하나님께서 행하시는 그 방향도 결코 우리가 소홀히 하지 않는 우리가 되어야 되겠죠.
यदि हम परमेश्वर को समस्त ब्रह्मांड में सर्वोत्तम मानते हैं, हमें परमेश्वर के दिखाई हुई दिशा पर चलने की उपेक्षा नहीं करनी चाहिए। इस तरह परमेश्वर मनुष्य की सृष्टि करते हैं।
그래서 하나님께서 우리 인생을 창조하시는데 이사야 60장에 보면 우리를 누가 만드셨다고 되어 있습니까?
यशायाह अध्याय साठ के अनुसार हमारी सृष्टि किसने की? आइए हम यशायाह अध्याय साठ वचन 21 पर नजर डालें।
이사야 60장 보도록 하겠습니다. 21절입니다. 내 백성이 다 의로운 되어 영원히 땅을 차지하리니 그들은 나의 심은 가지고 누구의 손으로 만들어졌냐?
तेरे लोग सब के सब धर्मी होंगे, वे सर्वदा देश के अधिकारी रहेंगे। वे मेरे लगाए हुए पौधे और किसके हाथों का काम ठहरेंगे? मेरे हाथों का काम ठहरेंगे,
하나님의 손으로 만들었다고 했습니다. 하나님께서 나의 손으로 만든 것으로 나의 영광을 나타낼 것이며 그 작은 자가 천을 이루겠고 그 약한 자가 강국을 이룰 것이라.
जिससे मेरी महिमा प्रकट हो। छोटे से छोटा एक हजार हो जाएगा और सबसे दुर्बल एक सामर्थी जाति बन जाएगा।
최고의 하나님께서 온 세계를 경영하시는 그 하나님께서 작고 작은 지구에 일어나는 일들을 언약하시고 약속을 하시고 그 약속대로 되지 않을 일이 있겠습니까?
परमेश्वर जो सर्वोत्तम है और समस्त ब्रह्मांड का प्रबंधन करते हैं, ने एक वाचा के जरिए इस छोटी सी पृथ्वी पर होने वाली चीजों की प्रतिज्ञा की है। क्योंकि परमेश्वर ने प्रतिज्ञा की तो यह निश्चय हो जाएगी, है ना? छोटे से छोटा एक हजार हो जाएगा और सबसे दुर्बल एक सामर्थी जाति बन जाएगा।
그 작은 자가 천을 이루겠고 약한 자가 강국을 이룰 것이고 때가 되면 나 여호와가 속히
मैं यहोवा हूं, ठीक समय पर यह सब कुछ शीघ्रता से पूरा करूंगा। यदि हम परमेश्वर को सर्वोत्तम न माने, हमारे हृदयों में
하나님을 최고의 우리 하나님으로서 여기지 못하면 우리 마음 가운데는 가룟유다 같은 그런 잘못된 어떤 마음들이 도사리게 될 것이고 하나님을 최고의 어떤 지키면서 생각지 못하게 하나님의 말씀이 그 정이야 이것 정도 어긴다고 해서 하나님께서 주시겠지.
यहूदा इस्करियोती के से विचार छिप कर बैठेंगे। यदि हम परमेश्वर को सर्वोत्तम न ठाने, हम यह सोचते हुए भले ही मैं इस छोटी सी चीज की अवज्ञा करूं, परमेश्वर मुझे क्षमा कर देंगे।
우리가 그런 잘못된 어떤 생각에도 될 수가 있을 것입니다.
परमेश्वर के वचन को लेकर एक गलत धारणा रखेंगे।
모든 것이 우리 하나님께서 우리의 미래를 생각하시고 우리의 행복을 생각하시고 우리의 앞날을 내다보시고 이 모든 교훈과 가르침을 주신 내용이기 때문에 우리가 이 땅에서만 살 것이 아니지 않습니까?
परमेश्वर हमारे भविष्य और हमारी खुशी के लिए हमें सारी शिक्षाएं और सबक देते हैं। हम पृथ्वी पर सदा के लिए नहीं जिएंगे, है ना?
हम स्वर्ग के राज्य में प्रवेश करेंगे
하늘나라에 가서 영생토록 살 것이니까 하늘나라에서 우리의 위치와 또 하는 항상 또 잊지 않는 여러분과 제가 되셔야 되겠습니다.
और वहां सर्वदा जिएंगे। इसीलिए हम हमेशा स्मरण रखना चाहिए कि हम स्वर्ग में कैसे होंगे।
예, 하나님께서 나의 손으로 만든 존재들, 이 사람들이 하나님의 영광을 나타낼 것이다 이 사람들이 과연 어떻게 하나님에 의해서 만들어지는지 마태복음 26장
परमेश्वर ने अपने लोगों को मेरे हाथों का काम कहा और यह कहा कि वे उनकी महिमा के लिए लगाए गए थे। आइए हम मत्ती रचित सुसमाचार में देखें कि परमेश्वर उनकी किस तरह सृष्टि करते हैं। मत्ती अध्याय 26 वचन 17।
26장 17절의 말씀 보시면
अखमीरी रोटी के पर्व के पहले दिन चेले यीशु के पास आकर पूछने लगे,
무교병의 첫날 제자들이 예수께 나와 가로되 유월절 잡수실 것을 우리가 어디서 예비하기를 원하시나이까 라고 했습니다.
तू कहा चाहता है कि हम तेरे लिए फसह खाने की तैयारी करें?
가라사대 성읍 이에게 가서 이르되 선생님 말씀이 내 때가 가까워서 내 제자들과 함께 유월절을 내 집에서 지키겠다 하시더라 하라 하신대 제자들이 예수의 시키신 대로 하여 유월절을 예비하니라 했습니다.
उसने कहा, नगर में अमुक व्यक्ति के पास जाकर उससे कहो, गुरु कहता है कि मेरा समय निकट है, मैं अपने चेलों के साथ तेरे यहां पर्व मनाऊंगा। अतः चेलों ने यीशु की आज्ञा मानी और फसह तैयार किया।
자, 유월절 먹는 장면을 26절에서 보도록 하겠습니다.
आइए हम आयत 26 पर फसह खाने का दृश्य देखें। जब वे खा रहे थे तो यीशु ने रोटी ली और आशीष मांगकर तोड़ी और चेलों को देकर कहा, लो खाओ, ये मेरी देह है।
저희가 먹을 때에 예수께서 떡을 가지사 축복하시고 떼어 제자들을 주시며 가라사대 받아 먹으라 이것이 내 몸이라 하시고 또 잔을 가지사 사죄하시고 저희에게 주시며 가라사대 너희가 다 이것을 마시라.
फिर उसने कटोरा लेकर धन्यवाद किया और उन्हें देकर कहा, तुम सब इसमें से पियो, क्योंकि यह वाचा का मेरा वह लहू है जो बहुतों के लिए पापों की क्षमा के निमित्त बहाया जाता है।
이것은 죄 사함을 많은 사람을 위하여 흘리는 바 나의 피 곧 언약의 피니라 했습니다. 자, 유월절 떡과 유월절 포도주를 주시면서 이것이 내 몸, 즉 내 살이요 이것은 나의 피, 곧 언약의 피라고 하시면서 우리에게
फसह की रोटी और दाखमधु देते हुए उन्होंने कहा, यह मेरी देह है, यह वाचा का मेरा लहू है। परमेश्वर यह मानव जाति को प्रदान करते हैं। वे परमेश्वर के द्वारा बनाए गए सबसे संपूर्ण कार्य है।
하나님께서 만드신 가장 완성되었던 작품입니다.
मानव जाति को खिलाने के लिए परमेश्वर ने अपना मांस अर्थात अविनाशी देह को दिया और अपना बहुमूल्य लहू पाया।
영생에 하나님의 그 살아있는 것을 먹여주시고 하나님의 보혈이신 보혈의 피를 흘리면서 우리 인류에게 먹여주시면서 이러한 되었을 때 하나님께서 자녀들 이 인류 인생들이 영원한 영생을 얻을 수 있다라고 새 언약으로 언약해 주신 약속이었습니다.
वैसा करके मानव जाति के पास अनंत जीवन हो सकता है। नई वाचा के जरिए परमेश्वर ने प्रतिज्ञा की कि परमेश्वर उस तरह अपनी संतानों को अनंत जीवन देंगे।
이렇게 해서 하나님께서는 하나님의 자녀를 탄생시켰습니다.
आइए हम दूसरा कुरिन्थियों अध्याय 6 वचन 17 पर एक नजर डालें।
고린도후서 6장 17절의 말씀 17절입니다. 그러므로 주께서 말씀하시기를 너희는 저희를 나와 따로 있고 부정한 것을 만지지 말라.
इसलिए प्रभु कहता है, उनके बीच में से निकलो और अलग रहो और अशुद्ध वस्तुओं को मत छुओ, तो मैं तुम्हें ग्रहण करूंगा।
내가 너희를 영접하여 너희에게 무엇이 되겠다고요?
मैं तुम्हारा क्या होऊंगा?
아버지가 되고 너희는 내게 무엇이 된다고요?
पिता होऊंगा, और तुम मेरे क्या होंगे?
자녀가 되고 전능하신 주의 말씀이라 하시나니라.
बेटे और बेटियां होंगे। यह सर्वशक्तिमान प्रभु परमेश्वर का वचन है।
자, 그러면 이 고린도후서를 기록한
क्या प्रेरित पौलुस ने, जिसने दूसरा कुरिन्थियों की पुस्तक लिखी,
사도 바울은 유월절을 지켰습니까?
फसह रखा या नहीं?
지키지 않았습니까? 예, 유월절 지켰습니다.
उसने नई वाचा में एक सदस्य के रूप में फसह और विश्राम दिन रखा।
또 안식일을 새 언약 안에 있어서 그러한 성도였습니다.
यह परमेश्वर हमें सिखाते हैं, मैं तुम्हारा पिता होऊंगा और तुम मेरे बेटे और बेटियां होंगे।
그래서 여기도 너희에게 아버지가 되고 너희는 내게 자녀가 되리라 전능하신 주의 말씀이시니라 이렇게
यह सर्वशक्तिमान प्रभु परमेश्वर का वचन है। परमेश्वर के महान हाथों ने
최고의 손으로 최고의 명품들을 만드신 것이죠.
अति उत्कृष्ट कृतियाँ अर्थात परमेश्वर की संतान बनाई है।
대극 하나님의 자녀라고 볼 수 있겠습니다. 이 자녀들에게 하나님께서 허락하시고자 하시는 것이 요한계시록 22장 바로 4절에 등장합니다.
परमेश्वर जो अपनी संतानों को देना चाहते हैं, वह प्रकाशित वाक्य अध्याय 22 में वर्णित है। आइए हम प्रकाशित वाक्य अध्याय 22 वचन चार पर एक नजर डालें।
22장 4절의 말씀 보시면
वे उसका मुँह देखेंगे और उसका नाम उनके माथों पर लिखा हुआ होगा।
그의 얼굴을 볼 터이요 그의 이름도 저희의 혀에 있으리니 다시는 밤이 없겠고 등과 해빛이 쓸데없으니 이는 주 하나님이 저희에게 비치시고 저희가 세세토록
फिर रात न होगी और उन्हें दीपक और सूर्य के उजाले की आवश्यकता न होगी, क्योंकि प्रभु परमेश्वर उन्हें उजाला देगा और वे क्या करेंगे? युगानुयुग राज्य करेंगे।
예.
मैं तुम्हें युगानुयुग राज्य करने दूँगा।
왕노릇하게 하는 것입니다.
इस महान शिक्षा से परमेश्वर हमें प्रबुद्ध करते हैं कि हम स्वर्ग में राज्य कर सकते हैं।
최고의 가르침으로 하늘나라에서 왕노릇 할 수 있게 하시고 또 일깨우셔서 하늘나라에 와서 문제 없도록끔 하나님께서 양육해 가신 것입니다.
हमें स्वर्ग में बिना किसी मुसीबत या समस्या के राज्य करने देने के लिए परमेश्वर हमारा पालन पोषण और हमें प्रशिक्षित करते हैं। इजराइलियों के दूध और मधु से बहती भूमि कनान में प्रवेश करने से पहले जंगल में परमेश्वर की आज्ञाओं को मानने देने के लिए उन्होंने उनको प्रशिक्षित किया।
이스라엘 백성들이 가나안에서 젖과 꿀이 흐르는 가나안 땅에 들어가기 전에 광야에서 하나님의 훈련하시면서 여섯 동안은 만나를 내려주시다가 7일째 되는 안식날은 만나를 안 시켰습니다.
परमेश्वर ने उन पर छह दिनों तक मन्ना बरसाया, परंतु सातवें दिन अर्थात विश्राम दिन में मन्ना नहीं बरसाया।
그럼 6일째 되는 하나님 다음날 제7일 안식일에 받을 수 있는 만나의 허락해 주셨습니다.
छठवें दिन परमेश्वर ने उन्हें दो दिन के लिए मन्ना का दूना भाग बटोरने दिया ताकि वे सातवां दिन विश्राम दिन रख सके।
40일 동안 광야 생활을 하면서 이스라엘 백성들이 생활 가운데서 하나님의 뜻을 다 배워가지고 어떻게 했습니까?
चालीस वर्ष के जंगल की यात्रा के दौरान इजराइलियों ने परमेश्वर की इच्छा सीखी। फिर उन्होंने क्या किया? उन्होंने कनान देश में प्रवेश किया।
가나안 땅에 들어가게 된 것입니다.
परमेश्वर ने उन्हें प्रशिक्षित किया ताकि कनान में प्रवेश करने के बाद भी वे विश्राम दिन मना सके।
가나안 땅에 들어가서도 안식일을 잊어버리지 않도록 하는
फसह के साथ भी वैसा ही था।
유월절도 마찬가지입니다. 유월절도 지키게 하시고 애굽의 모든 신들을 다 형벌하시고 애굽의 모든 사람들을 다 심판하시고 이스라엘 백성들만 전부 하나님께서 안식을 했습니다.
परमेश्वर ने उन्हें पवित्रता से फसह मनाने दिया और मिस्र के सारे देवताओं का न्याय किया। परमेश्वर ने मिस्र के सारे लोगों को दंडित किया और केवल इजराइलियों को बचाया। यह बात इजराइलियों के मन में हमेशा गहराई से अंकित रही।
이런 것이 이스라엘 백성들의 항상 깊게 각인이 되어 있습니다. 그래서 가나안 땅 들어가기 전에 유월절을 거룩히 지키고 가나안 땅으로 입성할 수 있도록 그렇게 하셨습니다.
परमेश्वर ने उन्हें पवित्रता से फसह मनाने और फिर कनान देश में प्रवेश करने दिया, है ना? जैसे परमेश्वर ने उन्हें सिखाया और प्रशिक्षित किया और उन्हें कनान में प्रवेश करने दिया, वैसे हमें भी इस पृथ्वी पर परमेश्वर की सारी शिक्षाओं का वफादारी से पालन करना चाहिए।
전부 가르치시고 가나안 땅으로 들어가게 하시고 이 땅에서 우리가 하나님의 이 모든 가르침을 충실하고 영원한 천국에 들어가서 문제 없는 그렇게
तब हमें स्वर्ग के राज्य में राज्य करने में कोई मुसीबत या समस्या नहीं होगी।
오늘 주신 이 모든 내용의 말씀이 결국 최고의 신은 하나님이시고 최고의 말씀은 하나님의 말씀이고 최고의 직분은 하나님의 자녀가 최고의 직분이고 하나님의 자녀가 된 것이 이 세상에 제일 귀한
आज परमेश्वर द्वारा दिए गए सारे वचन हमें फलस्वरूप दिखाते हैं कि परमेश्वर सर्वोत्तम परमेश्वर है और परमेश्वर का वचन महान शिक्षा है और परमेश्वर की संतान के रूप में हमारा पद सर्वोच्च पद है। तब सबसे मूल्यवान कार्य क्या है जो इस दुनिया में परमेश्वर ने हमें सौंपा है?
뭐 유엔에서도 18개의 목표들이 굉장히 가치 있는 것으로 뽑아냈습니다.
संयुक्त राष्ट्र ने सत्रह लक्ष्य तय किए हैं जो बहुत महत्वपूर्ण और मूल्यवान है।
이 땅에서 최고 가치 있는 일은
हालाँकि परमेश्वर ने कहा है कि पृथ्वी पर की जाने वाली सबसे मूल्यवान चीज सुसमाचार का प्रचार करना है।
이렇게 주셨습니다.
그 최고의 하나님께서 우리 인류에게 종래 하늘의 영광 후손 되게 하셔서 영원한 세계의 기업을 얻도록끔 우리 하늘에서 자녀들만 할 수 있는 전도였던 이것을 허락해 주셨습니다.
परमेश्वर जो सर्वोत्तम है, ने हमें सुसमाचार का ऐसा मिशन दिया है जो केवल स्वर्ग की संतान कर सकती है, ताकि हम स्वर्ग में राजकीय याजक बन सके और अंत में स्वर्गीय राज्य को विरासत में पा सके।
자, 그렇다면 좋은 것을 받을 때까지 과정이
क्या हमारे अच्छी वस्तुओं को प्राप्त करने तक यह प्रक्रिया आसान है?
쉽겠습니까?
कदापि आसान नहीं है।
절대 쉽지 않습니다.
हमारे मार्ग पर कुछ कठिनाइयाँ हैं,
그러나 벌써 약간의 어떤 어려움은 있지만
परंतु यदि हम ईमानदारी से इस मार्ग पर चले तो परमेश्वर सिर्फ बैठे नहीं रहेंगे, बल्कि हमारे प्रयासों को देखते हुए यह कहकर तुम मेरे वचनों को मानने के लिए इतनी कोशिश कर रहे हो, हमेशा हमारी सहायता करेंगे।
우리가 했을 때 하나님께서 우리의 말을 지켜주셔서 애를 쓰고 하나님께서 그냥 적이 있습니다.
परमेश्वर ने हमें अपना कार्य करने में सशक्त किया है।
힘쓸 도와주셨습니다.
परमेश्वर ने हमें हमारे लक्ष्य हासिल करने में सहायता की है।
성취할 수 있도록 이룰 수 있도록 도와주셨습니다. 예. 그래서 많은 과정에서 꿋꿋이 전 세계 사마리아 땅에까지 이 복음을 전할 수 있는 그런 준비가 되지 않겠습니까?
इसीलिए हमारा चर्च ऑफ गॉड कई अड़चनों के बावजूद भी सामरिया और पृथ्वी की छोर तक भी सुसमाचार का प्रचार करने में सक्षम रहा है।
예, 우리는 하나님의 말씀을 믿습니다.
हम परमेश्वर के वचन पर विश्वास करते हैं। यदि हम परमेश्वर के वचन का संपूर्ण रूप से पालन करें, हम पृथ्वी की सब जातियों में श्रेष्ठ किए जाएँगे, क्योंकि केवल परमेश्वर ही नंबर एक है।
하나님의 말씀대로만 한다면 세계 모든 민족 위에 뛰어나게 될 것입니다. 왜냐하면 오직 하나님께서 넘버원이십니다.
परमेश्वर के वचन को वरना सबसे क्षुद्र वचन को भी हल्के से न लीजिए।
결단코 하나님의 말씀 작은 것이라도 가볍게 생각지 마시고 이것이 위대한 내일을 가지면서 명심하는 가운데
मन में इस बात को रखते हुए कि परमेश्वर के प्रति आज्ञाकारिता एक महान कल ले आएगी, आइए हम जहां कहीं भी परमेश्वर हमारा नेतृत्व करे उनके पीछे पीछे चले, ताकि हम दिन प्रतिदिन और महीने दर महीने परमेश्वर के लोगों के रूप में नए सिरे से जन्म ले सके।
하시는 걸 따라서 하나님의 사람으로 날마다 거듭나고 순종하는 가운데 영원한 얻는 하나님 가족들 다 되시길 부탁드리면서 말씀 마치도록 하겠습니다.
मुझे आज का उपदेश समाप्त करने दीजिए। आपका बहुत धन्यवाद।
감사합니다.